हलो दोस्तों स्वागत है आपका तेज़ फैक्ट्स टीवी में आज इस वीडियो में हम जानेंगे भारत के 6 सबसे जहरीले सापों को भारत में सापों की लगभग 270 प्रजातियां पाई जाती है जिनमें से लगभग 50 प्रजातियों में ही जहरीले साप होते हैं इनमें से भी लगभग 15 प्रजातियां ऐसी हैं जो बहुत अधिक जहरीली और उनके काटने से ही मृत्य हो सकती है गैर अधिकारिक आखड़ों के अनुसार भारत में हर साल लगभग 46,000 लोग इस जहरीले सापों के काटने से मर जाते हैं तो आएए जान देते हैं भारत के छे सबसे जहरीले साप कौन से हैं तो हमारे list में छे नंबर पर जो साप आता है उसको Indian Pit Viper के नाम से जाना जाता है Indian Green Pit Viper को भारत में बंबू वाइपर या ट्री वाइपर के नाम से भी जाना जाता है ये साप मुख की रूप से जाडियों में या बास के पेडों में रहते हैं इंडियन पिट वाइपर में ढग छिपकली और कीडों को अपना सिकार बनाते हैं इन सापों की लंबाई धाई फिट 2.5 फिट होती है इंडियन ग्रिन पिट वाइपर की प्रजातियां ज्यादातर भारत के पस्यमी घाट पर पाई जाती है हमारे लिस्ट में पांच नंबर पर जो साप आता है सिर्फ वो ही नहीं उसका नाम भी खतरनाक है यह साप भारत की ही नहीं बलकी 200 का सबसे लंबा जहरीला साप है इसकी लंबाई 13 से 15 फुट होती है यह ज्यादातर वर्षा वनों नम जंगलों सांत दल्दलों और बास के वनों में रहते है बहुत ही अधिक जहरीले होने के कारण इनके काटने से मृत्ति होने की संभावना ज्यादा होती है लेकिन गनीमत यह है कि बहुत ही कम लोगों को काटता है लिस्ट में चार नंबर पर जो साप है उसका नाम साइसकेल्ड वाइपर है साइसकेल्ड वाइपर नाम का यह साप सिर्फ अपनी लंबाई से छोटा होता है लेकिन अपनी गुसेल, चीड़शडी और अत्यंत आक्रामक प्रवित्ती और इसकी घातक जहर सक्ती इसे बहुत ही कतरनाक बना देती है भारत में यह सलाना लगभग 5,000 मोतों के लिए जिम्मेदार है लिस्ट में तीन नमबर प्रजो साप आता है उसे रसेल वाइपर जिसे भारत में कोरी वाला की नाम से भी जाना जाता है हाला कि यह इंडियन करेट से कम जहरिला है फिर भी यह साप भारत में सबसे घातक साप माना जाता है यह बेहत गुसेल साप पिजली की तेजी से हमला करने में सच्छम है इसके काटने की वज़े से भारत में हर साल लगभग 25,000 लोगों की मोत हो जाती है सेकेंड नंबर पर जो साप है उसे इंडियन कोबरा के नाम से जाना जाता है इंडियन कोबरा को भारत में नाग के नाम से भी जाना जाता है यह भारत के सबसे खतरनाक सापों में से एक है या ज्यादातर जंगल में नदियों के किनारे खेतों में और गावों के आसपास रते हैं या रिंगने वाले जीव छिपकलियों और मेडिकों को अपना सिकार बनाते हैं इंडियन कोबरा साब को हिंदू धर्मे में पूजा भी जाता है भारत में हर साल लभख 15,000 लोग इनके काटने से मर जाते हैं हमारे लिस्ट में एक नंबर पर जो साप है उसे भारत का सबसे जहरीला साप माना जाता है जिसका नाम इंडियन करेत है भारत में लोग इसे करेत भी करते हैं इसके सिर्फ एक बार काटने से इतना जहर निकलता है कि उससे 60 लोगों की जान जा सकती है इस साप की 12 प्रयातियां और 5 उप प्रजातियां है यह साप भारत में सालाना 10,000 मोतों का जिम्मेदार है यह साप रात में ही निकलता है